नेपाल मा पहिलू पटक कुरूना भाइरस को ओमिक्रोन भरेंट को नया प्रजाती फिला परेकुछ जसका कारण नेपाल मा चौथो लोहर आउनो सकने संकेत देखियेकुछ तेसरो लोहर मा ओमिक्रोन ली दिरैलाई संक्रमण गराएकु हुदा अहीली नया प्रजाती का कारण फेरी पनी सचेत होनु परने इस्तेती उत्पन नभाएकुछ एकरिपोट पचलो एक साता मा मात्रई चार्चे उनान 40 चना मा कोरोना संक्रमड पुष्टी भायको छा दुई साता अगारी 10 देकी 15 जना को परेक्षन करदा दुई तिन जना मा मात्रई कोरोना संक्रमड देखीने करेको सुक्रराज्ट अपिकल्थ था प्रारंबिक अद्यन हरुमा कम घातक भनिये पनी चीटो फईली ना सकने देखीये कोले जो किम सम्मुहामा रहेका बेग्तिले सतरकता आपनावन उपरने बिग्किये हरुको सुझा आप्छा आप्छा एक तमे पहला जुन दस्र लहर में आश्टा जेक्ता में भरी भरा होंचे तियो अबस्ता से स्रेजनाना होने सम्मार मत देखती ना एस अकारी कोरोना भाइरस का अलफार डेल्टा जस्ता प्रमुख बेरियेंट हरू देखिये का थी जसले संक्रमamiliar को ठुलो लहर निम्तियाएको थीयों तिसको प्रभाब अजै समपनी साम्मे नभायको अबस्ता मा पुन नया भेरियेंट ले अर्को लहर निम्तियाओं सकी भने चिनता बेक्ता हुना थालेको चो स्वास्ते तथा जनसंक्या मंत्रालाय का प्रभक्ता संगीता कोशल मिस्टाले ओमिक्रोन फेरिन को उपप्रजाती देखा परेशंगाई साब्धानी अपनाउना आग्रह करेकी छिन। सिक्षे ट्यार कोशल मिद रोगी उनों वन्दा जनस्वास्ते को मापडंड को पालना गरने और जोड़ी जरूरी देखें चा नागिक्रोन पर्भक्ता साथ जानस्वास्ते का मापडंड को बाहरी वावरि मापडंड आफनो तेही साबले मापड़न्दारू अपनाउनो पोर्षादू इउरोपी देश अमेरिका अस्ट्रेलिया रा अफ्रिका माँ समेद पुस्टि भाय को छा। पचिलो समय इउरोप का धेरी देश हरू माँ बीएफाइब प्रजाति को संक्रमड देखिये को छा।